संसत का शीत कालिन सत्र आज से शुरू हो रहा है इस सत्र में सरकार की योजना कुल 35 विधेकों को पारित कराना है हलांकि इनमें भी सबकी नजर नागरीकता संशोधन विधेक पर रहेगी मौजुदा समय में संसत में 43 विधेक लम्मित हैं संसत का यह सत्र 13 दिसंबर को समाप्थ होगा इसमें 20 बैठाके होंगी इस सत्र में कई मुद्धों पर हंगामा होने की आसार है आर्थिक सुस्ती, किसानों की समस्या, जी एन्यू में विरोथ प्रदर्शन, उन्नाव और लोकसवा संसत फारुक अब्दुला की हिरासत के मामले पर विवक सरकार को खिर सकता है कॉंगरेस की मांग है कि पूर्व केंदरिय मंतरी पीछे दमराम को सत्र में हिस्सा लेने की इजासत मिनने चाहिए मौजुदा सत्र में इस पर भी हंगामा होने की आसार है